आई में हम अपनी पिछली क्लास में डिस्कस कर रहे थे होमियोस्टेसिस के बारे में और उसी को हम कंटीनु करेंगे क्योंकि बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक है इंपोर्टेंट पॉइंट है तो हम इसको लेकर के continue करेंगे homeostasis की definition हम समने पढ़ी last class में तो हम थोड़ा सा homeostasis को थोड़ा सा और extend करते हैं homeostasis के बारे में थोड़ा सा recall कर लें कि homeostasis क्या है homeostasis balance की state है किसकी state है भई? balance की state है और किसका balance हमने already discuss किया body के internal environment का balance I hope इतनी चीज तो आपको clear है internal environment हमने किसको बोला body का internal environment क्या होता है भई? interstitial fluid जो है वो body का internal environment होता है और इस interstitial fluid के बारे में हमने काफी कुछ पढ़ा ठीक से पढ़ा I hope आप लोगों को ये समझ में भी आया होगा जो students नए हैं इस वीडियो को देख रहे हैं या nursing smart के साथ पहली बार जुड़े हैं वो हमारा पहला वीडियो देखें और detail में पढ़े हैं कि what is interstitial fluid? what is internal environment? अब इस बारे में थोड़ा सा ओर discuss करते हैं ये interstitial fluid किसका टाइप है? ECF का टाइप है और ECF के बारे में हमने कुछ पढ़ा काफी कुछ पढ़ा ECF के बारे में अगर हम थोड़ा सा ओर detail में चलें ECF के बारे में हम बताएं कि ECF fluid हमारे body के अंदर कौन-कौन से होता है हमने तो दो ही divide किये थे क्या-क्या एक तो interstitial fluid जो की cells के बीच में होता है दूसरा क्या होता भई intravascular fluid जो vessels के अंदर होता है दो तरीके से हमने पढ़ा body के अंदर ECF आपको देखने को कहा-का मिल जाएगा ये एक important point है जो कि आपको समझना चाहिए और हम आपको एक छोटी सी important बात इसके बारे में discuss करना चाहेंगे आपसे कि body के अंदर important ECF जो है वो कहा-काहा है आप देखिएगा दोस्तों सबसे पहला important point क्या blood बहुत important question कि blood क्या एक कि क्या blood एक ECF है प्राइमा फेसी आपको समझ में आता है कि blood ECF है क्योंकि हमने बताया भी आपको blood vessels के अंदर जो fluid है वो ECF है और वो blood vessels का ही fluid है blood तो ये क्या होगा ECF ही होगा मैंने कि यहाँ पर term यूज किया प्रीमा फेसी DHSB में question आता है इसको ले करके what is prima facie English भहसा का शब्द नहीं है comment box में लिख करके बतायेगा कि prima facie कौन सी language का शब्द है prima facie का मतलब होता है प्रथम द्रष्टिया मतलब प्रश्टिया पहली नजर में पहली नजर में देखने से कैसा लगता है तो पहली नजर में देखने से हमें blood क्या लगता है ECF लगता है लेकिन गलत बात blood ECF नहीं है दोस्तों blood के अंदर blood cells भी है जिसके अंदर कौन सा fluid है ICF है इसका मतलब blood एक ECF नहीं है तो blood में क्या ECF है blood plasma जो है वो ECF है बहुत important चीज बता रहा हूँ आपको मैं blood नहीं बलकि blood plasma जो है वो एक तरीके का ECF होता है समझेंगे आप इस चीज को दूसरा एक्जामपल lymph समझ सकते हैं आप lymph blood plasma है तीसरा एक्जामपल क्या भाई CSF CSF cerebral spinal fluid क्या है भाई ECF है joints में synovial fluid क्या है भाई ECF है आखों के अंदर aqueous humor क्या है ECF है तो यह सारे के सारे एक्जामपल है ECF के तो चलिए अब हम पढ़ेंगे कि homeostasis कैसे maintain हो रहा है कैसे regulate हो रहा है homeostasis को हमारी body के अंदर regulatory processes जो है कैसे maintain कर रही है कैसे regulate कर रही है इसके बारे में हम discuss करेंगे तो उससे पहले हम इसके कुछ examples देखते हैं कि homeostasis के हमारी body के अंदर क्या-क्या examples है homeostasis का हम सबसे पहला example ले रहे है body temperature का body temperature का नाम आते ही आपको दिमाग में आना चाहिए कि हमारी body का normal body temperature कितना है सब समझते हैं 37 degree Celsius या 37 degree centigrade यहाँ पर जो centigrade है या Celsius जो है वो temperature को दिखाने की unit है क्या body temperature को या temperature को हम और किसी भी unit में दिखाते हैं क्या? जी दिखाते हैं Celsius के अलावा हम इसको Fahrenheit में दिखाते हैं Fahrenheit के अलावा हम इसको Kelvin में भी दिखाते हैं लेकिन temperature conversion के एसाब से exams में questions आते हैं और किसको लेकर क्या आते हैं degree centigrade और degree Fahrenheit को लेकर के exams के अंदर question आते हैं Kelvin के साथ में कोई degree नहीं होती है इसको ये 12 तक ही physics का काम था हम यहाँ पर discuss करेंगे Conversion formula temperature का conversion formula जिसमें degree centigrade और degree Fahrenheit में temperature को कैसे convert करते हैं homeostasis हम थोड़ा सा बाद में discuss करेंगे अभी discuss करेंगे छोड़ेंगे नहीं लेकिन degree centigrade और degree Fahrenheit के 20 का conversion formula है वो आपको पता होना चाहिए कि degree centigrade और degree Fahrenheit आपस में कैसे convert होते हैं exams में 90% question तो किसको लेकर क्या आते हैं temperature आपको दिया हुआ होगा degree Celsius में या degree centigrade में आपसे पूछा क्या गया कि इसको degree Fahrenheit में convert कर दीजिए तो सबसे पहले हम degree Fahrenheit के conversion का formula formula तो वही है बस उल्टा पुल्टा करना है कैसे याद रखना और वो केवल एक ही formula आपको ध्यान में रखना है उसके बाद में आपसे अगर कोई Fahrenheit से degree Celsius में change कराएंगे तो उसी formula से हम सीखेंगे देखिएगा थोड़ा सा और याद नहीं करना है रटना नहीं है कैसे याद रखना है हम आपको बताएंगे कि degree centigrade को degree Fahrenheit में convert करने का formula सबसे easy formula क्या है और कैसे इसको याद रखना है क्या बोला गया भी आपसे बोडी का temperature दिया हुआ है 37 degree centigrade आपसे बोल दिया गया कि इस degree centigrade को इस degree centigrade को Fahrenheit में convert कर दीजिए कैसे याद रखेंगे भई degree Fahrenheit is equal to steps दिमाग में रखना जैसे जैसे बताते जा रहा हूँ वैसे वैसे ही दिमाग में रखना degree centigrade आपको दिया हुआ है पता है इसको सबसे पहले 9 से multiply कीजिए सबसे पहला काम degree centigrade को degree Fahrenheit में बदलने के लिए degree centigrade को 9 से multiply कीजिए याद हुआ क्या करना है भई 9 से multiply करना और कर लेना है क्या कि आपने degree centigrade को 9 से multiply किया दूसरी step में क्या करना है जो product आपके पास आया उसको 5 से divide करना है और last काम क्या करना है भई उसमें 32 जोड देना है 32 add on कर देना है देखिए वापस बताता हूँ पहली step में आपको 9 से multiply करना है दूसरी step में आपको जो 9 से multiply किया उसको 5 से divide करना है और तीसरी step में ये जो था उसमें 32 add कर देना है आपके पास क्या आजाएगा degree Fahrenheit में temperature की value आजाएगी ये तो मैंने आपको बताया है conversion का formula आपको क्या आगया भई 9C upon 5 plus 32 अगर हम इसको थोड़ा सा और solve करें तो ये 1.8C आजाएगा 9 को 5 से divide करेंगे तो क्या आएगा भई 1.8C plus 32 इसका मतलब दूसरी तरीके से हम बोलें तो degree centigrade में आपका जो temperature उसको 1.8 से multiply करके 32 जोड दीजिए दो formula आपके पास में आचुके है degree centigrade को degree Fahrenheit में convert करने का clear है अब कोई आप से पूछे degree centigrade में temperature निकालिए इसका मतलब degree Fahrenheit में आपके पास temperature दिया हुआ होगा तो क्या इसके लिए भी कुछ याद रखना है क्या जी नहीं याद रखना जो उपर काम किया है उसको उल्टा कर दीजिए कैसे करेंगे Fahrenheit में तो दिया हुआ ही है सबसे पहले देखो उल्टा चलेंगे यहां से 32 को लेंगे यह प्लस था माइनस कर देंगे clear है दूसरे में क्या किया था भई हमने second step में 5 से डिवाइड कर रखा था यहाँ पर 5 से multiply कर देंगे और पहली step में क्या था भई आप 9 से क्या कर रखा था multiply कर रखा था अब की बार 9 से डिवाइड कर देंगे यह degree Fahrenheit to degree centigrade में conversion का formula हो गया दुनिया में temperature conversion का इससे simple formula नहीं है कोई formula यही है बताने का तरीका नहीं है I hope आप इसको समझेंगे और exams तक इसको आप pending में नहीं रखेंगे आज की date से और ऐसी चीजें दोस्तो अपनी desk के सामने छोटी छोटी flags जो आती है colored flags आती है उनमें लगा कर के इस तरीके से जो मैंने बताया है degree Fahrenheit को degree centigrade में degree centigrade को degree Fahrenheit में convert करने का formula कि centigrade को 9 से multiply कीजिए 5 से divide कीजिए और 32 जोड दीजिए इसके उलट degree Fahrenheit को centigrade में change करने के लिए उसका उल्टा करते जाए Fahrenheit में जो आपके पाद temperature है 32 minus कीजिए फिर 5 से multiply कीजिए फिर 9 से divide कर दीजिए बात खतम हो गई है हम discuss कर रहे थे homeostasis के examples homeostasis के examples में हमने सबसे पहले example लिया body temperature का body temperature हमने discuss किया कितना होता है 37 degree centigrade normal temperature Fahrenheit में अगर इसको convert करें अपने फार्मूले से तो कितना आता है भई 98.6 degree Fahrenheit करके देखना फार्मूले से कैसे करोगे degree centigrade वाल टेम्परेचर को सबसे पहले 9 से multiply करना फिर 5 से divide करना और उसके बाद में 32 प्लस कर देना आपका degree Fahrenheit में फार्मूला temperature आ जाएगा अब body temperature क्या हो सकता है या तो भोग ज्यादा हो सकता है too high या फिर too low इन दोनों ही condition में ये normal condition नहीं है ये altered controlled condition है body temperature का too high होना तो low होना altered controlled condition है controlled condition क्या है यहाँ पर body temperature body temperature गजब हो ज्यादा है तो क्या होगा homeostasis activate होगा body temperature को maintain करने के लिए regulate करने के लिए क्या होगा body temperature कम लाना होगा कम लाने के लिए क्या होगा भई loss करना पड़ेगा किसका heat का loss करना पड़ेगा और heat कैसे loss की जाती है? sweating की form में heat loss की जाती है sweating के through heat loss की जाती है हम इसको detail में पढ़ेंगे homeostasis के साथ में कि कैसे heat loss होता है कैसे heat production होता है detail में पढ़ेंगे यहाँ पर हम आपको homeostasis के regulation के examples यहाँ पर हम discuss कर रहे हैं कि too high body temperature कैसे maintain होगा heat loss करनी पढ़ेगी heat loss कैसे होगी? sweating के through होगी body का temperature जो है वो normal की तरह पाएगा clear? अगर too low temperature है तो क्या होगा भई? heat produce करनी पढ़ेगी heat produce कैसे करते हैं? shivering के through करते हैं rigers के through करते हैं तब body का temperature जो है normal की तरह maintain होता है यह homeostasis का एक example है दूसरा example पढ़ते हैं दोस्तों हम detail में दूसरा example homeostasis के regulation के लिए किसका लिए आमने blood glucose का जैसे body temperature का आपको normal का पता था blood glucose, blood dextrose blood sugar जिस भी नाम से जानते हैं आपको पता होना चाहिए तीनों नाम blood glucose, blood dextrose, blood sugar normal level क्या होता है भाई इसका I hope सब लोगों को पता होना चाहिए कितना होता है 72, 110 mg per deciliter हम आपको बता रहे हैं दोस्तो classes हमारी लंबी हो सकती है लेकिन आपकी depth में knowledge जो है वो सबसे important है मैं बार-बार कहता हूँ आपका base जितना मजबूत होगा आपके basics जितने मजबूत होंगे आप उतनी ही heights पर जाओगे ये note करके रख लीजिएगा दुनिया की जितनी उंची से उंची building है चैसे आप बुर्ज खलीपा का नाम ले लीजिए बुर्ज खलीपा का example ले लीजिए I hope दुनिया की सबसे उंची building है लगबग 828 मिटर लगबग 163 floors है उसके कहां पर है भई? GK का question के साब से Dubai UAE में है ये ये कोई 29 floors की building बनी है तो उसके इन 29 floors के construction में जितना expenditure आता है उतना उसके लगबग बरावर का ये level 0 तक मतलब की ground पर basement को set करने में उसका उसकी नीव रखने में उसकी नीव रखने में उसके लगबग expenditure आ चुका होता उसके exterior interior की बाते अलग है मैं construction की बात कर रहा हूं मैं उसके base के बनाने की बात कर रहा हूं तो आप समझ लीजिए कि आपके basics import basics जो है वो strong होना basics अच्छे होना कितनी जरूरी चीज है DL का मतलब क्या होता है बई deciliter आप से कोई पूछे 1 deciliter में कितने ml होते हैं तो सबसे पहले देखिए 1 liter के अंदर 1000 ml होते हैं I hope सबको पता होना चाहिए तो 1 deciliter में कितने ml होंगे एक लिटर में 1000 ml है तो 1 deciliter में कितने ml होंगे यहाँ पर देखिए आप से compare कीजिए मैंने 1 liter 1 liter इसके बीचे में D में ने फंसा दिया है यहाँ पर D का मतलब क्या था जी dec dec का मतलब क्या होता है देख थे जाएगा दोस्तों 10 waste to power 0 10 waste to power minus 1 10 waste to power minus 2 10 waste to power minus 3 इनके meaning क्या होते हैं 10 waste to power 0 का मतलब होता है 1 unit और किसी भी किसी भी digit की power 0 का मतलब 1 ही होगा हमेशा दिमाग में रखना तो 10 की power 0 का मतलब 1 होता है 10 waste to power minus 1 का मतलब क्या होगा भई dec बोलते हैं उसको 10 waste to power minus 2 का मतलब क्या होता है भई centi 10 waste to power minus 3 का मतलब क्या होता है भई milli यहाँ पर हमने क्या लिखा dec तो हम 1 deciliter की value जानना चा रहे हैं यहाँ पर हमने d बीच में डाला है यहाँ पर d की value हम यहाँ पर भी लिखेंगे कितनी भई 10 waste to power minus 1 आगया हमारा answer क्या जी 1000 upon 10 को निचे ले जाईए और कितना आगया भई 100 ml mathematics के basic चीजे में आपको यहाँ पर clear करना चा रहा हूँ मतलब अगर कोई यह लिखे इसको 72 110 mg per 100 ml यानी 100 ml blood में blood glucose का level जो है 70-110 mg का होता है I hope चीजें आपको समझ में आ रही है यह है इसकी normal value हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर homeostasis homeostasis का मतलब कि भई अगर blood glucose का level below 70 आ जाए या फिर more than 110 mg per deciliter चला जाए या तो below 70 आ जाए या 110 mg per deciliter चला जाए दोनों ही conditions में homeostasis regulate करेगा किसे इस controlled condition को इस normal range में लाने के लिए एक के condition पढ़ेंगे दोस्तों और बहुत important चीज है आपको यहाँ से questions आते हैं आप later on भी पढ़ोगे बेसिक्स हैं आपको पता होनी चाहिए चीजी पहले example में अगर blood glucose का level पहले example में अगर blood glucose का level मालनी जीए 110 mg per deciliter से ज्यादा हो गया मतलब blood glucose का level ज्यादा हो गया खाना खाया आपने blood glucose का level बढ़ेगा 100% बढ़ेगा जो blood glucose का level इससे ज्यादा है उसका क्या किया जाता है एक चीज दिमाग में रखिएगा आप हमेशा जब भी blood glucose का level ज्यादा बढ़ेगा liver act करेगा लेकिन liver के हाथ में है क्या सब कुछ जी नहीं कौन काम करेगा इसके साथ में pancreas pancreas क्या करेगा भई जो भी excess glucose है ये pancreas क्या release करेगा भई insulin release करेगा excess glucose को ये insulin आ करके उठाएगा और कहां लेकर के जाएगा liver के पास में किसाब ये glucose जो है body के अंदर ज्यादा हो रहा है blood के अंदर ज्यादा हो रहा है क्या किया जाए भई इसका इसको आप जमा कीजिए कैसे करेंगे glucose को glucose की form में जमा नहीं किया जा सकता कैसे जमा किया जाएगा वो काम होगा क्या भई ये या liver करेगा insulin केरी करता है liver के पास में liver इसको किसमें convert कर देगा भई glicogen में अब देखना कई important चाहिए अब यहां से important questions note करना क्या कि body के अंदर glucose किस form में store रहता भई क्या glucose glucose की form में store रहता है क्या जी नहीं किस form में store रहता है glycogen की form में store रहता है किस ने बदला glucose को glycogen में liver ने बदला किसकी help से बदला insulin की help से बदला ये सारी चीजे अब glucose glycogen में बदल गया इस process को हम क्या कहते हैं भई क्या बना भई glycogen glycogen बनने की process glycogenesis clear है questions देखते जाना अब यहां पर glucose को जब glycogen में बदल दिया गया तो blood glucose का level कम हुआ की ज़्यादा हुआ कम हुआ की ज़्यादा हुआ भई glucose का level blood के अंदर क्या हो गया भई कम हो गया इसका मतलग इसका मतलग insulin blood glucose का level कम करने का काम करता है clear है I hope आप लोगों को ये चीजें समझ में आने चाहिए जब कभी भी blood glucose का level ज़्यादा गया कैसे maintain हुआ glucose को glycogen में बदल दिया गया किसने बदला भई पेंक्रियाज के insulin जो है इसको पोटली में बांद करके किसके पास लेकर के गया liver के पास में और इसको glycogen में बदल दिया गया इस process को glycogenesis कहते हैं इसका मतला इन्सुलिन बदल के अंदर glucose का लेवल कम करता है direct कि उससना आता है दोस्तों लेकिन confused हो जाते है एक्जाम्स के समय में direct कि उससना आता है लेकिन फिर इन्सुलिन क्या करता है glucose कम करता है कि जदा करता है दूसरा example देखिए इसका भई अगर बलड ग्लुकोज का लेवल 70 मिलिग्राम पर डेसिलिटर से कम हो गया तो तब क्या करेंगे भई कोई बात नहीं जमा कराया था ना किसकी फोम में गलाइकोजन की फोम में ले आते हैं वहाँ से वापस भई बैंक में पेसे जमा कराके आते हो तो वह आपको ऐ से दे देता है क्या नहीं देता ना आपसे स्लिप बरवाता आपके सिगनेचर में मैच करता है फिर आपको बड़ी संदे बरी नजरों से भी देखता है क्या बंदा वही है क्या जिसके पैसे यहां पर तो इतना आसान नहीं होता बैंक से पैसे मिलना तो उतना ही आसान यहा कौन ग्लुकेगोन हेल्प करता है किसकी हेल्प किसकी चाहिए होती है दोस्तों उसी लीवर की लीवर ही करता है यह काम अगेन ग्लाइकोजन को किस में बदल दिया जाता है भई ग्लुकोज में बदल दिया जाता है कलियर है अब आपके दिमाह में क्युस्षन आ रहा होगा कि इसाब जो ग्लुकोस से ग्लाइकोजन बना था पहले वाड़े प्रोसेस में ग्लाइकोजिनेसिस में वो ग्लाइकोजन था कहां अगेन बहुत इंपोर्टेंट क्यूसन वहीं बता जेना चीए था लेकिन कोई बार नहीं दे रहा है दूरुस्त आए यहां पकड़ लिया हमने इसको ग्लाइकोजन को ग्लाइकोजन हमारी बोडी के अंदर कहां इस्टो रहता है भई नोट कर लीजिएगा एक तो लीवर में दूसरा मसल में लीवर और मसल्स में जमा रहता है कौन अक्सेस ग्लुकोज किस फॉर्म में ग्लाइकोजन की फॉर्म में लेकिन जब कभी भी होते हैं वरत रख लिया जी अञी है महासिव रात रीगलॉकोज तो है ने वोड़ि के अंदर खाना तो ख़ा नहीं रहे हैं घ्लॉकोज तो ले नहीं रहे तो क्या चाहिए भाई वोड़ि को अनर्जी चाहिए अनर्जी कहा से मिलेगी जो पैसे आप जमा करा करके आये थे glycogen की फोम में उससे मिलेगा लेकिन कौन बनाएगा उसको अगेन लीवर किसकी वज़ेसे किसकी प्रजेंस में ग्लुके गोन की प्रजेंस में और उसको ग्लुकोज में कनवर्ट कर देता है अब आप इस चीज को यहां पर समझ में आ रही है चीज़े आई थिंक आप लोगों को यह हो रहा है होमेश्टेसिस मेंटेन पहली कंडिशन में वन टेन से प्लस सला गया लोवर किया गया ब्लड ग्लुकोज को मेंटेन करने के लिए दूसरी कंडिशन में कम आ गया बढ़ाया गया किस प्रोसेस के एग्जामपल्स नहीं बता रहे हैं यहां पर बहुत इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट चीज़ें आप लोगों साथ में डिसकस करेंगे ब्लड केलसियम लेवल का नाम है बेटर से सीरम केलसियम लेवल पता होना चाहिए नोमल सीरम केलसियम लेवल कितना होता है कितना होता अगेन वही मिलिग्राम पर डेसी लिटर एक्जाम्स का बहुत इंपोर्टेंट क्यूसन है सीरम केल्सियम का नॉर्मल लेवल साड़े आठ से 10.2 थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है अलग-अलग बुक्स के इसाब से अब हम यहापर क्या पढ़ रहे हैं भाई अगेन दो कंडि कंडिशन्स पढ़ेंगे कि या तो 10.2 मिलिग्राम पर डेसी लिटर से ज्यादा हो जाए या फिर दूसरी कंडिशन में साड़े 8 मिलिग्राम पर डेसी लिटर से यह क्या हो जाए भाई कम हो जाए ज्यादा हो गया क्या कहेंगे कंडिशन को सीरम केल्सियम का ज्यादा हो ज आते हैं यह हाईपर केलसीमिया की कंडिशन में क्या होगा कौन एक्ट करेगा मतलब क्या हो अब यह केलसियम हमारे ब्लड के अंदर क्या हो रहा है ज्यादा हो रहा है आपके पांस में जब पैसे ज्यादा हो जाते हैं तो क्या करते हो भई आप जाकर के उसको बैंक में जमा क करा दें तो भई केल्सियम का बेंग कौन है जी बॉन से बॉन के अंदर जाके जमा करा देंगे लेकिन जमा करा के कौन आए भई कोई तो बंदा चाहिए कोई तो आदमी चाहिए केल्सियम को जा करके जो बेंग के अंदर यानि बॉन के अंदर जमा करा करके आए तो किसके पा बिले हम आपको छोटी सी चीज और बता दें बोडी के अंदर ब्लड केलसियम लेवल को मेंटेन करने का काम यानि की कम हो गया तो ज्यादा बढ़ाना ज्यादा हो गया तो कम करने का काम कौन करता है थाइराइड और पेरा थाइराइड ग्लेंड मिलकर के करती है काम अब कौन कम करता है कौन ज़्यादा करता है यह हमारा अभी discussion का point है land में हम discussion करेंगे endocrine system में लेकिन हम यहाँ पर example को fulfill करना चारे हैं कि blood calcium level कैसे maintain होता है homeostasis कैसे act करता है example लिया हमने सबसे पहला कि blood calcium level 10.2 mg per deciliter से ज़्यादा हो गया यानि serum के अंदर blood के अंदर calcium का level ज़्यादा हो गया तो कौन सी endocrine gland act करेगी यह दोनों काम करती है एक कम करती एक ज़्यादा करती है तो यहाँ पर ज़्यादा हो गया तो कम करने का काम कौन करेगा इस समय काम करेगी thyroid gland तो भीया thyroid gland तो राजा है राजा उठ करके जाता है क्या कोई काम करने के लिए जी नहीं इस thyroid gland में दो तरीके की endocrine cells होती है डिटेल में तो हम आगे पढ़ेंगे एक cells को बोलते हैं follicular cells दूसरे को क्या बोलते हैं भई पेरा follicular cells ये follicular cells क्या release करती है T3 and T4 hormones release करती हैं और ये T3, T4 का काम क्या होता है भई BMR को maintain करना पढ़ेंगे लेटर ओन और दोस्तों nursing smart में जो आपको चीज बोल दी गई है पढ़ेंगे discuss करेंगे अगर आपको कभी life में ऐसा देखने को मिले कि हमने कोई चीज बोल दी हैं इसको detail में पढ़ें और नहीं पढ़ाएं आप हमें please point out कर दीजिएगा सर आप बहुत बोल रहे थे उस समय में कि हम इसको detail में पढ़ें और हमें पढ़ाया नहीं गया अभी तक समय आने पर एक एक चीज आपको detail में पढ़ाई जाएगे और बेज़े जख बोलते हैं calcitonin calcitonin किस में नाम मिल रहा है भई calcium में नाम मिल रहा है इसलिए इन पेरा follicular cells को और दूसरा नाम भी देते हैं क्या भई c cells इसका मतलब ये calcitonin अपने काम का है calcitonin क्या करेगा जितना calcium इससे ज़्यादा हो रखा है उसको बांद के एक पोटली में और कंदे पे डाल करके कहां लेकर के जाएगा बैंक में लेकर के जाएगा मेंशर साहाब को बोलेगा कि साहब हमारे पास मी एकस्ट्रा हो गया इसको जमा कर लीजिए ठीक है जी और क्या करेगा जमा कर दिया एक बात और बोलकर क्या आता है मजाग के अंदाज में बोल रहा हूँ एक बात और बोलकर क्या आता है मेनेजर साहब को कौन ये केलसी टोने ने क्या कि साथ जिस दिन जरुरत पड़ गई उस दिन वापस दे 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 ना जिस दिन जरुरत पड़ गई उस दिन वापस दे दे मैं नहीं आउंगा लेने के लिए मैं भाई आएगा मेरा दोस्त आएगा और वो दोस्त कौन है अभी डिसकस करते हैं समझ रहे हैं दोस्तो केल्चिटोनिन ने मेंजर साब को क्या बोली बैंक मेंजर साब को कि जिस सिन हमें इस केल्सियम की वापस जरूत पड़ेगी वापस यह नहीं आएंगे लेकिन मैं नहीं आऊंगा मेरा दोस्त आएगा मेरा भाई आएगा कौण आएगा भाई पीटियाच आएगा पैरा थाराइड हार्मोन लेने के लिए आएगा प्लीज उसे दे दिजिएन ज्यादा ना नुकर मत करना सिगनेशर मेlezen करने की कोषिस मत करना वो अपना दोस्ती है केलसियम लेवल तर्श पाइंट दो मिलीग्राम पर डेसीलेटर से ज्यादा हुआ कोन एक्ट करेगा थायराइड गलेंड एक्ट करेगी थायराइड गलेंड में दो त्रीके के एक्ट करना जबकि पैरा फॉलिकुलर सेल्स नाम पड़ा होगा और केलसितनी की वजह से इन भी बोलते हैं जाकर के यह एक्सेस केलसियम को बेंक में जाकर के जमा करा करा कि आयता है मलब बोन में जाकर करा करा कि आयता है क्यूशन्स रिकॉल कीजिएगा आप यहां से हॉर्मून केलसिटोनिन यह हॉर्मून केलसिटोनिन केलसियम का लेवल कम करता है कि ज्यादा करता है भई अभी इसने क्या किया अक्सेज केलसियम का लेवल कम कर दिया इट लोवर्स केलसियम लेवल केलसितोनिन लोवर्स सीरम केलसियम लेवल याद रखिएगा कहां से रिलीज होता है भई थाइराइड गलेंड का हर्मोन है दूसरी कंडिशन देखिएगा भई से हम जर्वत पढ़ेगी तो कहां से मिलेगा अब यह भी हमने पढ़ा आप बोलोगे सर वहां से लेकर के आ बैंक से जी नहीं लेकर आएंगे जल्द बाजी नहीं है भई कोई घर में पैसे की जर्वत होती है डायरेट बैंक भागते हो क्या भई आप मुके संबानी जी ने अपनी बैटी की शादी की तो वही नहीं गया होंगे इतना जल्दी तो भई वह तो थोड़ा वह तो सबसे पहले हम क्या करते हैं मेरा कहने का मतलब क्या है जब कभी भी हमें पैसे की जरुरत होती है तो डायरेट बैंक में नहीं जाते हैं हम देखते हैं घर में कितना अग रखा है हमारे पास में और कोई सोर्स क्या किसको छोटा मोटा पैस हमने दे रखा है उससे लेने की को प्रोसिस करेंगे इसी तरीके से मेनेज करेंगे फिर भी नहीं बेट रहा तो क्या होगा भई बैंक से जाके लिए आएंगे तो ब्लड केल्सियम लेवल अगर कम हो गया है तो एक्ट कौन करेगा भई पी टी एच एक्ट करेगा पहले थारेड एक्ट कर रही थी किस कंडिशन में ब्लड केल्सियम लेवल एक्स्ट्रा हो गया तो अक्सेस हो गया तो कम हो गया तो कौन एक्ट करेगा पी टी एच एक्ट करेगा पेरा थारेड अर्मोन एक्ट करेगा पेरा थारेड ग्लेंड एक् तो calcium level बढ़ेगा ठीक है दूसरा क्या बोलेगा भई renal tubules में जो क्या ओरा excret हो रही है वहां से renal tubules से जो calcium थोड़ा सा बाहर भी चला जा रहा है जहां पर reabsorption होता है किसका calcium का तो reabsorption को ज़्यादा बढ़ा दीजिए renal tubules में क्या कर दीजिए भई reabsorption को बढ़ा दीजिए यहां पर small intestine में absorption को बढ़ा दीजिए renal tubules में reabsorption को बढ़ा दीजिए अभी भी पार नहीं पढ़ रही तो क्या करेंगे अभी भी पार नहीं पढ़ रही तो क्या करेंगे फिर bank के पास में जाएंगे बोन के पास में जाएंगे और बोलेंगे कि साब हमारा क्या देजी जो आपके पास में केलिसियम जमा था वो दे दीजिए अब दोस्तो समय का फेर देखिए दोस्तो इस PTH का भाई कौन भाई केलिसी टोनिन इसकी मोसी का लड़का पीटीएज के मासी के लड़के ने जाके मेनेजर साब को क्या बोला था कि मेरा भाई आएगा और क्या जब कभी भी आप से केलिसियम वापस मांगे तो दे दीजिएगा लेकिन हुआ क्या समय का फेर देखिए मेनेजर साब ने मना कर दिया मैं आपको नहीं पहचान था तो PTH क्या करता भीया क्रिश्ण जी और बलराम देखें दोस्तों आपने स्रेकर्षणा शिरियल देखते थे महाबारत में तो थोड़ा सा कम ही पाड़ था बलराम बड़े अग्रेसीव करेक्टर मलब अग्रेसीव टाइप के करेक्टर रहे हैं तो हमेशा तोड़ फोर की बात कर बोन की सेल्स को तोड़ करके लेकर के जाऊंगा और बोन की सेल्स को तोड़ने की अक्टिविटी को हम क्या बोलेंगे दोस्तो ओस्टियो क्लास्ट एक्टिविटी ओस्टियो क्लास्ट एक्टिविटी बोन की सेल्स को तोड़ करके केल्सियम वहां से निकाल करके लेकर के आत कलियर है यह तीसरा तरीका है पहला तरीका स्मोल इंटेस्टेंड से अब्जॉर्ब्शन को बढ़ाया रिनल टूबूल से रियेब्जॉर्ब्शन को बढ़ाया नहीं बात बनी अभी भी पैसे कम पड़ गए अभी भी केलसियम लेवल मैंटेन नहीं हो पा रहा 508 के लेवल त तो वहीं से तोड़ फोड़ करके वापस लेकर करके आया कौन? PTH PTH ने क्या किया वही जनरली PTH ने केलसियम के लेवल को बढ़ाने का काम किया कितने तरीकों से कर सकता है ये तीन तरीकों से कर सकता है डिसकस किया हमने ओल रड़ी यह होता है homeostasis homeostasis का तरीका स्क्रीन पे आप एक general question देख सकते हैं क्या लिखते हैं what happens when there is a change in composition of interstitial fluid हमने देखो दोस्तों बार-बार study किया कि interstitial fluid इसकी composition में change हो गया तो क्या होगा interstitial fluid क्या है भई internal environment है समझ गए आप internal environment में change हो गया balance की state जो है वो क्या हो गई भई नहीं रही balance की state नहीं रही तो क्या हुआ भईया homeostasis जो है वो disrupt हो गया disrupt हो गया तो body या उस particular organ का physiology में क्या होगा changes आएगा alteration आएगी और उस organ की या body की illness होगी ठीक है जनरल चीज में यहाँ पर लिखी है कि इंट्रिस्टिस्टिसल fluid की composition में अगर change होगा तो क्या होगा interstitial fluid ही क्या है internal environment और internal environment में की composition में ही change आ गया balance change हो गया balance की state अब नहीं रही balance की state नहीं रही तो homeostasis disrupt हो गया homeostasis के disrupt होने को ही हम क्या कह देते हैं भी illness कह देते हैं क्योंकि अब organ की physiology है वो change हो गई है अब हम discuss कर रहे हैं बार-बार homeostasis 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 अब यह homeostasis regulate कैसे होता है इस homeostasis को regulate कौन करता है हमारी body में इस homeostasis को regulate करने का काम दो बड़े systems करते हैं ध्यान में रखिएगा बहुत important चीज़ है homeostasis कोन regulate करता है हमारी body के अंदर एक endocrine system तो दूसरा कोन भाई nervous system यह दोनो systems मिल करके homeostasis को regulate करने का काम करते हैं अब आपको पता है भई endocrine system तो कैसे regulate करेगा homeostasis को क्या release करके भई hormones release करके तो nervous system कैसे regulate करता है nerve impulses generate करके endocrine system hormones secret करके और nervous system nerve impulses generate करके nerve impulses के दोवारा homeostasis को regulate करने का काम करते हैं और यह regulation कैसे होता है भई feedback system से क्या होता है भई feedback systems से और इस feedback system को हम next session के अंदर detail में discuss करने वाले हैं कि feedback system क्या होता है यहां से commonly questions आते हैं दोस्तों एक्जाम्स के अंदर what is feedback system दो तरीके के feedback system निगेटीव पोजिटीव निगेटीव के एक्जाम्पल्स mostly जो feedback systems है निगेटीव feedback systems है बहुत कम homeostasy process है जो की positive feedback system से regulate होती है तो उसके examples बहुत ज़्यादा important दोस्तों आप मज़ समझिएगा ऐसा कि सरी basic सीचीजे पढ़ा रहे हैं क्या पढ़ा रहे हैं क्या इनसे questions आते हैं क्या